अखंड मंडला कारं व्याप्तं एन चराचरं तत्पदं दर्शितं एन तस्त्मै श्री गुरवे नमाहा सम्सारस्थै ही अपि भगवत साक्षातकारं प्राप्तुं शक्यते उदाहरनार्थं जनकराजेन भगवत साक्षातकारह लब्धाह आसीत एतत जगत स्वप्न जवनिकावत इति रामप्रसादह वदति इदं जगत मोदन ग्रिहं अत्रकादामि पिबामि मोदेन भवामिव जनकराजह महराजह कोवा अभावह तस्यासीत सहये तत पार्ष्वे तत पार्ष्वे पार्ष्वद्वये निस्य दुग्धं पीतवान समग्रम् तत दुग्धं कम्सेन सर्वे हसंतस्संति किन्टु सहसा जनकराजवत भवितुंके नापिन शक्यते तदर्थम तपह चरनीयम जनकराजह न आदव एकांते भृषम तपह चरितमासीत सम्सारस्थैही तदा तदा निर्जन प्रदेशं गत्वा भगवदर्थम रोधनीयम जनाहा पत्नी पुत्रे भ्यह घटशह अश्रूनि स्रावयंती भगवदर्थम कहा रोधिती वद सम्सारस्थैही तदा तदा निर्जन प्रदेशं गत्वा भगवद साक्षात कारार्थम साधनं करनीयम यह सम्सारे पदार्पणं कृतवान अस्ति यह विविध कर्मसू रतह भवति तेन भगवती मनहा स्थिरं स्थापईतुम् महते कस्ताय भवति आदव आदव बहवः अंतरायाह आगच्चंती मार्गपाश्वस्थ सस्यम् यावत पर्यंतं बलिस्थम्न भवति तावत पर्यंतं तस्मै वृतिह स्थापणिया भवति अन्यथा अजादयाह तत नाशयंति सस्यम् यदा प्रवृत्धं भूत्वा बलिस्थह वृक्षह भवति तदा वृतेह आवश्यकता न भवति तदा तस्मै वृक्षाय गजह बद्यते चेदपि सहा न नस्यति